आखिरकार मुख्यमंत्री nitish kumar पाँच दिन तक कहाँ थे? तीन राज्यों के चुनावी नतीजे जिस तरीके से आए, उसके बाद छह तारीख को I N D I alliance की बैठक थी, उसमें मुख्यमंत्री nitish kumar शामिल हुए थे, होना चाहते थे या नहीं? साथ ही अब जब तारीख बदल दी गई है तो वो जाएँगे या नहीं, ये भी जानेंगे। साथ ही जातीय जनगणना को जिस तरीके से पूरे देश में कराने की मांग की गई थी, उसके बाद अब मुख्यमंत्री nitish kumar क्या करेंगे जानेंगे वरिष्ठ सहयोगी आशुतोष मिश्रा से। सर, क्या कुछ जानकारी है?
बिल्कुल स्नेहा, हम सिलसिलेवार तरीके से हर सवाल का जवाब देंगे। सबसे पहला सवाल ये था कि क्या nitish kumar की तबीयत वाकई में खराब थी, इसीलिए वो पाँच छः दिनों से मीडिया से दूर थे या किसी कार्यक्रम में शरीक नहीं हो रहे थे? तो इस सवाल का जवाब खुद nitish kumar ने आज सामने आकर पत्रकारों से के सामने में दिया है, बताया है कि वो पाँच दिनों तक कहाँ थे। उन्होंने कहा है कि पाँच दिनों तक मैं अपने घर पर ही था और मेरी तबीयत वाकई में खराब थी, सर्दी खांसी बुखार हो गया था, इसीलिए जानबूझकर मैं घर पे ही पड़ा रहा। मतलब इन अटकलों को खारिज कर दिया उन्होंने तो उन, उनके साथ कुछ मतलब कुछ और वजह है या फिर उनको किसी और गंभीर बीमारी से ग्रसित हैं, इस टाइप की बातें जो भी हो रही थी विपक्ष की तरफ से, उसको उन्होंने सिरे से खारिज कर दिया है। दूसरी बात ये कि एक खबर चल रही थी तो छह नवंबर, छह दिसंबर यानी आज ही की तारीख में इंडिया अलायंस की बैठक कॉल की गई थी। हालाँकि वो बैठक टल गई, लेकिन बैठक जैसे ही कॉल हुई तो ये चर्चा शुरू हो गई कि सीएम nitish kumar उस बैठक में शामिल होने नहीं जा रहे हैं, उनकी जगह ललन सिंह जाएँगे जो कि jdu के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। तो उस पर भी सीएम nitish kumar ने अपनी राय रखी है, बताया है कि क्यों नहीं जा रहे थे वो, और अब जब बैठक आगे बढ़ा दी गई है और अब सत्रह तारीख को जो दिसंबर को बैठक कही जा रही है, क्या उसमें शामिल होंगे या नहीं होंगे, इस पर भी उन्होंने स्टैंड क्लियर किया। उन्होंने कहा है कि हाँ बिल्कुल, छह नवंबर को और बैठक, छह दिसंबर को और बैठक होती तो वो नहीं जाते, चूंकि तबीयत ठीक नहीं थी और हाल ही में रिकवर हुए हैं, ऐसे में उनका जाना निश्चित नहीं था। लेकिन हाँ, अगली बैठक जब भी हो रही है उसमें वो जरूर शामिल होंगे। यानी इन अटकलों को भी सिरे से खारिज कर दिया nitish kumar ने कि जो तीन राज्यों में बीजेपी को बम्पर जीत मिली है उसके बाद से सीएम nitish kumar अब सोचने पर मजबूर हो गए हैं, एक बार फिर से एनडीए के साथ जा सकते हैं और ऐसी आ, बातें उनके दिलो दिमाग में चल रही है। उन्होंने साफ कर दिया कि ऐसी कोई मंशा नहीं है, वो इंडिया अलायंस में थे, इंडिया अलायंस में है। ये एक सवाल के जवाब में ये भी पूछा गया उनको, उनसे कि कांग्रेस की तरफ से भी एक नीतू सिंह हिसुआ की विधायक हैं, उन्होंने भी मांग की है कि नीतीश के नेतृत्व में ही कांग्रेस को चुनाव लड़ना चाहिए और कांग्रेस पहले भी ऐसा करती आई है, तो उन्हीं को प्रधानमंत्री का चेहरा बनाया जाना चाहिए। इस सवाल के जवाब में और ये सवाल भी पूछा गया था कि सब लोग चाह रहे हैं कि आप ही नेतृत्व कीजिए, तो उन्होंने कहा कि मुझे कुछ नहीं चाहिए, मैं हमेशा से बोलता रहा हूँ कि मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस सब लोग एक होकर के काम करें और सब लोग काम करें, यही उनकी चाहत है और इस चाहत को अंजाम तक पहुँचाने के लिए जो भी उनसे बन पड़ेगा वो वो करेंगे। एक आ, सवाल और पूछा गया उनसे अमित शाह को लेकर कि 10 तारीख को अमित शाह आने वाले हैं, उसमें कई मुख्यमंत्री के साथ nitish kumar भी मंच साझा करेंगे या नहीं करेंगे। तब उन्होंने इस बात को कहा कि ये एक आ, मतलब राजनीतिक कार्यक्रम नहीं है, ये सर, सरकारी कार्यक्रम है, तो इसमें उनका रहना जरूरी होता है और इसको कुछ अलग नजरिए से नहीं देखना चाहिए। यानी कि उस नीतीश अमित शाह के साथ भी वो मंच साझा करते हुए नजर आए, तो इससे भी इनकार नहीं किया जा सकता है। हाँ, ये ये भी कहा जा रहा था कि पूरे देश में या तीन राज्यों में जो चुनाव हुए के नतीजे बीजेपी के पक्ष में आए, तो इसके बाद से बीजेपी ये भुनाना चाह रही है, कहना चाह रही है कि जातीय गणना जो जाति कास्ट सेंसस जो बीजेपी jdu और नीतीश की सर, तेजस्वी की सरकार ने कराया है, नीतीश तेजस्वी की सरकार ने, उसको जनता ने खारिज कर दिया है। तो अब nitish kumar भी इस स्टैंड से पीछे हटेंगे, लेकिन उन्होंने एक बार फिर से अपने स्टैंड पर वो कायम रहते हुए क्लियर कर दिया कि ऐसा कुछ भी नहीं है, पूरे देश में जातीय गणना होनी चाहिए, जातीय कास्ट सेंसस होना चाहिए, जातीय सर्वे हो, सर्वे होना चाहिए। इससे जिसको जितना जिसकी हिस्सेदारी रहेगी उसको उतनी उतना हक दिलाने के लिए ये बेहद जरूरी है। तो इस स्टैंड से भी वो पीछे हटते हुए नजर नहीं आ रहे हैं। इसके अलावा विशेष राज्य के दर्जे की बात भी उन्होंने मांग दोहराई है और कहा है कि विशेष राज्य का दर्जा मिल जाएगा तो बिहार बहुत तेजी से विकास करेगा। तो इन तमाम सवालों का और राजनीतिक गलियारों में जो कुछ भी चल रहा था उसका सिलसिलेवार तरीके से cm nitish kumar कई दिनों बाद जब मीडिया के सामने में आए तो उसका जवाब दिया और मुझे लगता है कि इस जवाब के बाद अब जो भी गॉसिप चल रही थी, जो भी चर्चाएं चल रही थी, उस पर विराम जरूर लग जाना चाहिए। स्नेहा।
जी, तो देखिए जिस तरीके से मुख्यमंत्री nitish kumar ने जिस बा, बार बार अटकलें लगाई जा रही थी कि आखिरकार मुख्यमंत्री nitish kumar मीडिया से दूर क्यों हैं, कहाँ थे, कैसे थे, साथ में चुनावी नतीजे आने के बाद ये भी कहा जा रहा था कि मुख्यमंत्री nitish kumar ये सोच रहे हैं कि उनको वापस से एनडीए में जाना चाहिए या नहीं। इन तमाम बातों पर अब मुख्यमंत्री nitish kumar ने पूर्ण विराम लगा दिया है। तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया सर।